नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं LearnWell चैनल। तो दोस्तों आज हम लोग Tally को एक्सेल से कनेक्ट करके देखेंगे और उसमें कोई सी भी रिपोर्ट निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों अपने को एक्सेल ओपन कर लेना है। तो इसमें हम लोग दोस्तों सीधा Tally से ही एक्सेल में सभी डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, अपने सामने देखते रहेंगे, उसमें Tally का हर एक चीज़ अपने को दिखेगा, जो चाहेंगे वो कलेक्ट कर लेंगे और जो चाहेंगे वो हटा सकते हैं। कैसे करना है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हमें एक्सेल फाइल को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास में एक्सेल 2016 या उसके ऊपर का वर्जन है तो ज़्यादा अच्छा है। इसमें ये होना चाहिए दोस्तों कि जैसे ये आप अगर आप Tally Prime यूज कर रहे हैं तो आपका जो एक्सेल है तो भी 64 बिट का होना चाहिए। तो इसमें हमारी क्योंकि Tally Prime भी 64 बिट की है और हमारा एक्सेल भी 64 बिट का है, तो दोनों आपस में कनेक्ट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आराम से कनेक्ट हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे कनेक्ट करना है। मेरे ख्याल से सभी 90% कंप्यूटर्स में आपका ये काम करेगा। जो जिनका कंप्यूटर बहुत ज़्यादा पुराना होगा, एक्सेल बहुत पुराना होगा, तो हो सकता है उसमें ये ट्रिक काम ना करे। तो सबसे पहले दोस्तों हमें एक्सेल ओपन करना है। उसके बाद हमें चले जाना है यहाँ पे डेटा में। डेटा में हमें जाने के बाद में इधर न्यू क्वेरी करके अपने को मिलेगा, न्यू क्वेरी में चले जाना है दोस्तों। और यहाँ पे फ्रॉम अदर सोर्स में जाएंगे और फ्रॉम अदर सोर्स में फ्रॉम ODBC में यहाँ पे चले जाएंगे। तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। फ्रॉम ODBC में जाने के बाद में अब यहाँ पे दोस्तों हमें सेलेक्ट करना है ऑप्शंस। अब इसमें हमारा Tally ODBC six four nine thousand ये दिख रहा है। अपने को Tally को ओपन करके रखना है और कंपनी को सेलेक्ट करके रखना है। अब Tally में अगर आपका ये ODBC 9000 Tally का वहाँ पे अगर नहीं दिख रहा है तो हमें क्या करना है, अभी देखिए मैं इस पे Tally पे लोगों पे ले जा रहा हूँ कर्जर को, तो यहाँ पे Tally Prime 9000 लिख रहा है। इस नंबर को आप चेंज भी कर सकते हैं। तो इसको चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे हेल्प में जाना है, सेटिंग में जाना है, कनेक्टिविटी में जाना है। चेंज करने की दोस्तों हमें तभी ज़रूरत पड़ती है अगर आपका वहाँ पे 9000 नहीं दिखाता है तो। तो यहाँ पे आपको 9000 की जगह हमें कुछ और नंबर चेंज कर देना है। कुछ और नंबर चेंज करके आप Tally रीस्टार्ट करेंगे। जब आपका Tally रीस्टार्ट हो जाएगा तो आप एक्सेल भी एक बार रीस्टार्ट कर सकते हैं। तो एक्सेल रीस्टार्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे वो नंबर दिखने लगेगा Tally के साथ वाला। तो अभी ये नंबर हमारा दिख रहा है दोस्तों Tally sixty four ninety nine thousand करके हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैं अभी ओके करूँगा। अब जैसे ही मैं दोस्तों ओके करूँगा हमारे पास में कुछ इस तरीके से नेविगेटर विंडो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ABC डेमो करके जो दिख रहा है ये मेरी Tally की कंपनी है। मेरे Tally में अभी ABC डेमो करके जो कंपनी खुली हुई है उसका डेटा हमारा यहाँ पे उठ के आएगा। तो इसमें हम लोग क्लिक करते हैं दोस्तों, फिर यहाँ पे Tally यूजर में भी क्लिक करेंगे। अब इसमें हमारे पास में ये कई सारे ऑप्शंस ओपन हो, हो चुके हैं। इसमें से अलग-अलग चीज़ें सब कुछ है, पूरी लिस्ट बनी हुई है, कॉस्ट सेंटर से लेके लेजर से लेके आउटस्टैंडिंग से लेके ग्रुप से लेके सभी चीज़ें यहाँ पे ऑलरेडी बनी हुई है दोस्तों।
अब इसमें आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद में आपको चीज़ें निकाल लेनी है। जैसे लेजर वाले लाइन में चलेंगे, एल से, तो यहाँ पे लेजर देखेंगे, लेजर कॉस्ट ब्रेकअप है, लेजर इंटरेस्ट है, आउटस्टैंडिंग है, लेजर का निकालना है, तो ये सारी चीज़ें आप निकाल सकते हैं। अगर हमें लेजर का ही पूरा डिटेल निकालना है तो यहाँ पे लेजर को सिलेक्ट करके अब हमें इसमें ट्रांसफॉर्म डेटा करके जो सेकंड ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब ये हमारे पास में ये डेटा आ चुका है। तो Tally के अंदर एक लेजर के अंदर जितना भी डिटेल होता है सारा का सारा यहाँ पे डिटेल दिख रहा है। अब इसमें हमें जो डिटेल्स नहीं चाहिए दोस्तों, तो हम लोग यहाँ पे पहले फर्स्ट वाले कॉलम को सेलेक्ट कर करके रखेंगे। उसके बाद इस तरीके से आगे थोड़ा बढ़ के देख लेंगे कि हमें जो चीज़ें नहीं चाहिए। इसमें थोड़ा सा आपको रुक रुक के चलना पड़ेगा। और अभी देखिए मुझे नाम चाहिए होगा लेज़र का, तो मैं नाम तक इसको रखूँगा। उसके पहले का मैं शिफ्ट के साथ में इधर क्लिक करूँगा तो ये पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने फर्स्ट कॉलम सेलेक्ट करके रखा था। अब मुझे इस पर राइट क्लिक करना है। अब यहाँ पे रिमूव कॉलम्स करके है, मैं इसको रिमूव कर दूँगा दोस्तों। और आप देखेंगे यहाँ पे साइड में ये हमारा रिमूव कॉलम्स करके ये ऐड हो चुका है। तो ऐसे करके आप एक एक करके जो चीज़ें आपको नहीं चाहिए आप उसको यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। अगर और इसको आसानी से आपको देखना है क्या चीज़ें चाहिए क्या चीज़ें नहीं चाहिए, तो यहीं पे ऊपर में आपको एडवांस एडिटर करके नज़र आएगा। एडवांस एडिटर में चले जाएंगे। ये रिमूव्ड कॉलम जो अभी हमने किया था ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। तो यहाँ पे आपने जो जो रिमूव किया हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। और इसमें जो भी चीज़ें अपने को ऐड करनी है रिमूव वाले में हमें और कुछ भी अगर ऐड करनी है तो आप यहाँ Tally से भी देख सकते हैं। Tally से कैसे देख सकते हैं, यहाँ पे इसमें चले जाना है अपने को कैलकुलेटर में, यहाँ पे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम लेजर ये टाइप करेंगे, select star from ledger enter कर देंगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा दोस्तों। अब यहाँ पे जो लिस्ट अपने पास ये हेडिंग्स की जो लिस्ट दिख रही है, यही लिस्ट आपको वहाँ भी दिख रही है। यहाँ पे भी जो हमने रिमूव किया है तो आप वहाँ से भी इधर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। जो जो चीज़ें आपको नहीं चाहिए वहाँ एक्सेल में एक साथ आप कॉपी करिए और एक साथ यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको सभी नाम में डबल इन्वर्टेड कॉमा आपको लगाना पड़ेगा। और उसके बाद आप डन करेंगे तो वहाँ भी आपका चेंज हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे रिमूव करना ज़्यादा आसान लग रहा है तो आप यहाँ से भी सिलेक्ट करके इसको आप रिमूव कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये हमारा जो भी चीज़ें हमें नहीं चाहिए वो रिमूव करेंगे, या तो आगे पीछे खिसकाना है उसको आपको आगे पीछे कर सकते हैं। आपको जिस पोजीशन पे जो चीज़ें चाहिए आप अपने हिसाब से उसको आगे पीछे कॉलम्स को खिसका के कर सकते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे जैसे रीऑर्डर्ड कॉलम करके आ, आ चुका है एक और, अब आप एडवांस एडिटर में जैसे जाएंगे तो यहाँ पे रीऑर्डर्ड कॉलम करके भी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे भी कॉलम को रीऑर्डर कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको ज़रूरी नहीं कि वहीं से खिसका खिसका के आपको रीऑर्डर करना है, आप यहाँ से भी आपको जो चीज़ें आगे पीछे चाहिए जिस पोजीशन चाहिए यहाँ से भी आप कॉपी पेस्ट करके यहाँ से कट पेस्ट करके आप आगे पीछे कर लीजिए।
ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग इसको डन करते हैं और डन करने के बाद में अब यहाँ पे इधर आ जाएंगे। इधर फर्स्ट वाला जो दिख रहा है लोड एंड क्लोज करके दिख रहा है, अब इस पे जाएंगे, लो क्लोज एंड लोड करके ये ऑप्शन है, क्लोज एंड लोड टू करके ऑप्शन है, दो ऑप्शन है। तो अगर आप डायरेक्ट यहीं पे क्लोज एंड लोड कर देंगे तो जो भी सीट अपने सामने ओपन रहेगी, जहाँ कर्जर रहेगा आपका, वहाँ से लोड हो जाएगा। तो यहाँ दोस्तों लोज एंड क्लोज, इसमें क्लोज एंड लोड टू पे करेंगे। इसमें जाके हम लोग यहाँ पे टेबल पे कहाँ क्या रखना है, एग्जिस्टिंग वर्कशीट में रखना है, यहाँ पे कौन से कॉलम से शुरू होना चाहिए, ये हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट करके इसको लोड कर देंगे। तो दोस्तों अभी ये चीज़ हमारा यहाँ पे लोड होके आ चुका है। यहाँ से भी आप अपने हिसाब से इसको एक्सेल में जैसे कस्टमाइज़ करते हैं वैसे ही आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जब भी आपका रिफ्रेश करना होगा डेटा को, मान लीजिए अभी तो ये हमारा लेजर वगैरह आप जैसे ग्रुप वगैरह बैलेंस शीट के लिए इंपोर्ट करेंगे तो उसमें आपको बार बार ग्रुप चेंज, ग्रुप के अमाउंट चेंज करने रहते हैं, ग्रुप चेंज करने रहते हैं, तो उसके लिए अपने को रिफ्रेश करना पड़ता है बार बार। तो अपने को कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहीं पे कहीं पे भी आप राइट क्लिक करिए और यहाँ पे ये रिफ्रेश करके ऑप्शन दिखता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये हमारा रिफ्रेश हो जाएगा तुरंत ही। उसके अलावा आप यहाँ पे डेटा में भी जाके रिफ्रेश कर सकते हैं, यहाँ पे डेटा में चले जाएंगे, इधर रिफ्रेश ऑल करके दिखता है, या तो यहाँ पे रिफ्रेश करके भी यहाँ भी दिख जाता है। तो आप यहाँ से भी इसको रिफ्रेश कर सकते हो दोस्तों। इसी तरीके से आप अलग-अलग सीट्स अपनी यहाँ पे बना लीजिए, ग्रुप की सीट बना लीजिए और बाकी चीज़ें आपके लेजर्स वगैरह सेल्स के लिए वाउचर्स वगैरह बना सकते हैं। तो ये चीज़ दोस्तों आपका बहुत काम में आने वाला है। अगर आप अकाउंटेंट हैं या सीए हैं या बैलेंस शीट का काम करते हैं या ऐसा टाइप का कुछ काम है आपका जिसमें आपको डेटा उठाना रहता है अक्सर Tally से, तो ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है दोस्तों, इसको आप ज़रूर यूज करिए। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके रखिए। मैं ऐसी चीज़ें आपके लिए लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।